A B P S news.
अखिल भारतीय प्रधान संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष जितेंद्र चौधरी कुशीनगर पहुंचे, जहां पर उन्होंने जनपद स्तरीय सम्मेलन को संबोधित किया। इसके बाद एक ज्ञापन के माध्यम से प्रशासन को ग्राम प्रधानों की समस्याओं से भी अवगत कराया गया। इस दौरान राष्ट्रीय अध्यक्ष जितेंद्र चौधरी ने कहा कि वो ग्राम प्रधानों के हक और अधिकार की लड़ाई लड़ रहे हैं, जिसमें सभी प्रधानों का सहयोग आवश्यक है। जब तक सरकार गांव को गणराज्य का दर्जा नहीं दे देती तब तक उनका संघर्ष जारी रहेगा। इसके अलावा भी उन्होंने प्रधानों की समस्याओं का जिक्र करते हुए कहा कि प्रधान को उसके मूल अधिकार नहीं दिए जा रहे हैं, जो संविधान के अनुसार ग्राम प्रधान को मिलने चाहिए। जब तक प्रधान के उन अधिकारों को नहीं दिया जाएगा तब तक अखिल भारतीय प्रधान संगठन अपनी लड़ाई को जारी रखेगा। इसके आगे उन्होंने कहा कि ग्राम प्रधान के ऊपर तमाम तरह के आरोप तो लगा दिए जाते हैं, लेकिन सरकारें ये भूल जाती हैं कि कहीं ना कहीं सरकार बनाने में ग्राम प्रधानों का भी बहुत बड़ा योगदान होता है।
जितेंद्र चौधरी जिंदाबाद, प्रधान संघ जिंदाबाद।
हुआ जो जिला प्रशासन है ये जागने का काम करे, प्रधानों की ताकत को पहचानने का काम करें। अखिल भारतीय प्रधान संगठन, प्रधान एकता, इस सम्मान का आभारी रहूंगा। सभी साथियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।
तोड़ने का काम अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों ने किया। जब आपने पहली क्रांति का आगाज किया तब उन्हें आपकी ताकत का एहसास हुआ और उन्होंने एक प्लानिंग की आपको एजेंसी के रूप में इस्तेमाल करने की। और अठारह सौ सत्तावन के बाद आपके ऊपर विभिन्न कानून बना दिए गए, विभिन्न अदालतें बना दी गई, विभिन्न थाने तहसील बना दिए गए। अब हमारे जो पंच थे, जो वो गांव में बैठकर निर्णय लिया करते थे, गांव जो स्वतंत्र बॉडी के रूप में काम किया करते थे, वो अब स्वतंत्र रूप के बॉडी के रूप में काम करना उन्होंने बंद कर दिया। अब छोटे से छोटा जो विवाद हुआ करता था उसको उसका निपटारा थाने में बुलाकर और उनको प्रताड़ित करने के बाद में अब उसका निपटारा अंग्रेज थाने में बुलाकर करने लगे। साथियों, इस व्यवस्था के विरुद्ध हजारों नौजवान साथियों ने महात्मा गांधी जी के साथ साथ आप देखेंगे अशफाकुल्लाह खान साहब, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद जैसे हजारों नौजवान साथियों ने एक अलख जगाई और अपनी जान की कुर्बानी देने के बाद इस देश को आजाद कराया। उन सभी का एक सपना था साथियों कि ये देश आजाद होगा तो यहाँ पर जो यहाँ की जो ग्रामीण व्यवस्था है ये दोबारा से लागू होगी और यहाँ के गांव गणराज्य के रूप में काम करेंगे, गांव की अपनी सत्ता होगी। लेकिन बड़ा दुर्भाग्य है साथियों, उन्नीस सौ सैंतालीस में देश तो जरूर आजाद हो गया, लेकिन यहाँ की जो गांव की व्यवस्था थी जिसे अंग्रेजों ने अठारह सौ सत्तावन में गुलाम बनाने का काम किया था, ये व्यवस्था सुचारू रूप से हमारी सरकारों ने जारी रखी। साथियों, अखिल भारतीय प्रधान संगठन उत्तर प्रदेश के साथ साथ भारत सरकार से मांग करता है कि संविधान ने हमको जो अधिकार दिया है, संविधान के अनुच्छेद चालीस में गांव गणराज्य का दर्जा दिया गया है, आपको हमको वही दर्जा दे दीजिए। जो संविधान ने हमको अधिकार दिया है, आप सिर्फ हमें वही अधिकार दे दीजिए, हम आपसे कुछ अलग से कुछ नहीं मांग रहे। संविधान ने हमको एक सरकार का दर्जा दिया है। जिस तरह से केंद्र की सरकार होती है, जिस तरह से राज्य की सरकार होती है, उस तरह से एक गांव की भी सरकार है। लेकिन इस सरकार को बंधुआ बनाने का काम हमारी राज्य सरकारों ने किया है, क्योंकि वो सभी लोग बड़ा जानते हैं, उन्हें अंग्रेज ये मंत्र देकर गए हैं कि अगर गांव के नेतृत्व को आपने स्वतंत्र छोड़ दिया, जो गांव का नेतृत्व सरपंच के रूप में निकल कर आ रहा है, जो गांव का नेतृत्व प्रधान के रूप में निकल कर आ रहा है, जो गांव का नेतृत्व मुखिया के रूप में निकल कर आ रहा है, अगर ये स्वतंत्र रूप से काम करेगा और गांव में इसकी अगर विश्वसनीयता बनी रहेगी, तो आप जो अपनी दुकानें चला रहे हो, जो हमारे माननीय विधायक, अधिकांश, सबकी बात नहीं कर रहे, लेकिन जो हमारे माननीय विधायकों ने और सांसदों ने पिछले पच्चीस सत्तर सालों में जो अपनी दुकानें सजा रखी हैं, ये दुकानें चलने का काम फिर नहीं होगा। इसी को इसी मंशा को पूरा करने के लिए हमारे सभी सभी प्रधान साथियों को समय समय पर उनको प्रताड़ित किया जाता है, उनका उत्पीड़न किया जाता है, एक माहौल क्रिएट किया जाता है कि गांव का जो प्रधान है वो गांव का विकास नहीं चाहता, उसको कहीं ना कहीं समाज में एक चोर की संज्ञा दी जा रही है। ये एक साजिश है साथियों। हम बड़ा गर्व के साथ इस मंच के माध्यम से उत्तर प्रदेश सरकार से यह अनुरोध करना चाहते हैं कि हमारा प्रधान, जिसका सपना होता है गांव में प्रधानी का चुनाव जीतने के बाद अपने गांव का विकास कराने का, जिसका सपना होता है गांव में प्रधानी का चुनाव जीतने के बाद गांव के हर मजलूम, हर मजदूर व्यक्ति को उसका हक अधिकार दिलवाने का, वो पूरा निष्ठा, पूरी ईमानदारी से आपकी योजनाओं को धरातल पर लागू करने का काम करता है। कि वो लोग जो आज मौजूदा हमारे सम्मानित माननीय मुख्यमंत्री हैं, उनसे मिलकर भी हमने अपने प्रधानों की जो समस्याएं हैं उन समस्याओं को गोरखपुर की धरती से अवगत कराने का काम किया था। तब तक देश भारत सशक्त नहीं हो सकता। अगर आप चाहते हैं कि भारत का झंडा पूरे विश्व में लहराए तो आपको गांव सशक्त करने ही पड़ेंगे, और इसके लिए एक ही रास्ता है, वो है गांव को गणराज्य का दर्जा दिया जाना। गांव को जिस तरह से हमारी राज्य सरकारें अपनी अपनी राजधानी से
एक रिमोट के माध्यम से, एक एजेंसी के माध्यम से जो इस्तेमाल कर रही है, ये इस्तेमाल जब तक बंद नहीं होगा तब तक गांव सशक्त नहीं होंगे।
हम लोग हमारे जो पंचायत का नेतृत्व है, पंचायत राज है, उसको सम्मान देने का काम करें, नहीं करेंगे तब तक हमारा भारत सशक्त नहीं बन सकता। अगर आप भारत को विश्व गुरु बनाना चाहते हो, अगर आप चाहते हो कि भारत दुनिया में एक अपना नाम पैदा करे, तो आपको भारत की पिछहत्तर प्रतिशत आबादी की जो समस्याएं हैं, जो मूल समस्याएं हैं, जब तक उनको आप दूर नहीं करोगे भारत सशक्त नहीं हो सकता। इसलिए सबसे पहले आपको गांव को सशक्त करना होगा और गांव को सशक्त करने के लिए गांव पंचायत को सशक्त करना होगा, उसको गांव गणराज्य का दर्जा देना होगा। तो इसी आशा और विश्वास के साथ कि आज हम लोग संकल्प लें और आने वाले एक वर्ष में इस देश की सरकार को अपनी ताकत का एहसास कराने का काम करें। सभी के लिए बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत अभिनंदन। आप इस कड़ाके की ठंड में आप लोगों ने जिला प्रशासन को अपनी ताकत कराने का एहसास किया और इसके साथ साथ मुझे इस आगाज में शामिल किया। मैं सदा आपका आभारी रहूंगा। जो आपने सम्मान किया वो उसका मैं सदा ऋणी रहूंगा। जय भारत, जय पंचायत।
हाँ। नहीं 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 क्या।
हम लोगों की एक पीड़ा है सर, मनवाने का, मानने का काम करेंगे। तो आपसे एक विनम्रता पूर्वक एक गुजारिश ये है कि जब हमारे प्रधान आपके थाने, तहसील और जिले पर जब आते हैं तो उनको जिस नज़र से उनको प्रताड़ित किया जाता है, उनका उत्पीड़न किया जाता है, ये बड़ा ही सोचने वाला विषय है। प्रधान एक जनसेवक है, चुना हुआ जनप्रतिनिधि है, उसको भी आप जिस तरह से बाकी प्रतिनिधियों को आप सम्मान करते हैं उस तरह से उनका भी सम्मान करिए, क्योंकि प्रदेश की सारी की सारी योजनाओं को धरातल पर लागू करने का काम हमारा प्रधान करता है। अब आप देखेंगे कि जब लाभार्थी के अकाउंट में सीधा सीधा प्रधानमंत्री आवास वाला पैसा सीधा सीधा जाने का, डालने का काम हमारी सरकारें कर रही हैं, प्रशासन कर रहा है, तो उसमें प्रधान को और सीधा सीधा ये भी संदेश दिया जा रहा है कि संबंधित आवास में प्रधान का कोई योगदान भी नहीं है। और जब वो जो बजट, जो धनराशि है वो सीधा उसके लाभार्थी के अकाउंट में जाकर जाती है तो उस उस ला, लाभार्थी पर निर्भर करता है कि उस पैसे का वो किस तरह से उपयोग करता है। उसके बाद भी अगर कोई कोई भी हमारे गांव के कोई भी जो विरोधी हैं, क्योंकि बड़ी संख्या में हमारे विरोध में भी लोग चुनाव जीत वो हा, हारते हैं, तो हम ये चाहते हैं कि जिस तरह से हमारे प्रधानों पर एफ I R, गांव में किसी ने भी एक रुपए के पेपर पर शिकायत कर दी कि प्रधान ने पैसा लिया है, उसके खिलाफ आप एफ I R करवाने का काम कर रहे हैं, ये गलत है।